हांसी में सुब़ पांच बजे बाइपास पर केंटर और कार में जोड़दा टकर हो गई टकर इतनी भयानक थी कि हादिस्से में मौके पर ही कार सवार दो लोगों की मौत हो गई तो वहीं केंटर ड्राइवर समेथ चार लोग गंभी रूप से घायल है फिलाल गायलों को प्चार के लिए हिसार रेफर किया गया है जो अनकारी के मुताबिक दिल्ली सिर्सा नेशनल हाईवे पर डाटा गाउं के बने फ्लाई ओवर पर केंटर और ब्रेजा गाडी में टकर हुई है आई सर केंटर नसवगड से भादरा जो रहा था जबकि ब्रेजा गाडी का अभी तक पता नहीं लगा है वह स्पीड में भी थे इतना गाड़ी कटाई के सब इतना तुम गुस्या भाद आप गाड़ी में कितने बनने थे कि पिछे बढ़ा था सब्सक्राइब कहां से कहां जा रहे थे आप अम सार दिल्ली से बहादरा जा रहे थे बहस लेने के लिए कि गाड़ी आप खुद चला रहे थे गाड़ी आपकी खुद की है मालिक की है नहीं साथ कहां की गाड़ी इन अचब बड़कोला डेरी भी सर्थ आप कि गाड़ी में और कुन को नदे नाम बताने को याख और अधिद कि छोथा बंदा ये तो हमारे साथ दी तो उस्ताइब कशाएं सवारी बढ़ा ही त्याप्ने कैसे नहीं सवारी बढ़ा ही वह साथ मेता ले ने पिच्छे जगा लिए ते आए तो क्या नाम हादसे के बाद मौके बर पहुंची पुलिस ने बताया कि तीन लोगों की मुत हो चुकी है तो वही चार लोग गायल हैं बताया जो रहा है कि ब्रेजा गाड़ी तेज रफ्तार से रॉंग साइड आ रही थी के इसलें रहे थे पांच राफ फरे रहे तो इसेंहारी ते आ पिसहार वापी सारी बतारहे थेे इक शाइड वापी सारी नोडिया ऑर लॉंग साइड से वापिस यह कहां जा रहे थी या गाडि वापी gradi का बता रहे थे सब्सक्राइब करें टो अब प्रोंग साइड का ही मामला है या कुछ और कुछ महने का जब तो सर्मोख्य पर कोई मिला भी आपको adion रॉप मिला कोई केंट्र का ड्राइबर है कोई मिला है सब्सक्राइब कर आप कंट्र में लिटा कि पर भांगों तब ही यह हादसा हुआ है बताते हैं कि पुलिस ने कार सवार यूवकों के शवों को पोस्ट माडम के लिए अस्पिताल भिज़वा दिया है तो वहीं दोनों की पुलिस पहचान करने में भी जुटी कि आखर कार सवार यूवक कहां के रहने वाले थे हांसे से संदीब सहनी पंजाब केस्टु टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद